बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Ushba's Home of Taste में आपका वेलकम है। बहुत ही मज़ेदार Anday ka Halwa रेडी करेंगे आज और इसमें जो मैं इंग्रेडिएंट्स यूज़ करूँगी वो आपके घर में मौजूद हैं। आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलें बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Anday ka Halwa बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है उनमें शामिल हैं, यहाँ मैंने लिए हैं छः अदद अंडे, साथ में इसमें ब्रेड यूज़ कर रही हूँ और ब्रेड के मैंने चार स्लाइसेस लिए हैं और इनके किनारे मैंने रिमूव कर लिए हैं। मैं यहाँ छः अंडों का बना रही हूँ और इसमें मैं चार स्लाइसेस यूज़ कर रही हूँ। अगर आप क्वांटिटी डबल करना चाहें या बढ़ाना चाहें तो भी आप बढ़ा सकते हैं और उसी रेशो से आप बाकी चीज़ें भी ज़्यादा करेंगे। हाफ ग्लास इसमें मैं दूध का यूज़ करूँगी, एक कप मैं इसमें चीनी का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चीनी कम डालना चाहें, ज़्यादा डालना चाहें तो आप अपनी टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हाफ टी स्पून मैं इसमें येलो कलर ऐड कर करूँगी ताकि बहुत खूबसूरत सा कलर आए हलवे का, और केवड़ा सेंस के दो तीन कतरे मैं इसमें यूज़ करूँगी। इन चीज़ों के अलावा मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स यूज़ करूँगी, मैं इसमें बादाम और काजू यूज़ करूँगी। आप अपनी पसंद से कोई सा भी ड्राई फ्रूट ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। और साथ हम इसमें कुछ ऑयल यूज़ करेंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ ब्लेंडर का जग लिया है और एक एक करके सब चीज़ें मैं इसमें ऐड कर दूँगी ताकि हम सब चीज़ों का एक मिक्सचर सा बना लें। उसके लिए मैंने सबसे पहले इसमें चीनी डाल दी है, इसके बाद दूध और फिर स्लाइस के छोटे छोटे पीसेस करके हम इसमें डाल देंगे। अंडों को भी एक एक करके तोड़ के मैं इसमें ऐड कर दूंगी। सब अंडे मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ येलो फूड कलर और ये मैं हाफ टी स्पून के करीब इसमें ऐड करूँगी। केवड़ा सेंस ऐड करेंगे इसमें दो से तीन ड्रॉप। अब हम इसको कवर करेंगे और इसको दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से ब्लेंड करेंगे। अब ये देखें इस कंडीशन में आ चुका है, सब चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी हैं। अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं और उसके लिए मैंने एक कढ़ाई ली है और इसमें मैंने ऐड कर दिया है थ्री बाय फोर कप ऑयल का। ऑयल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना, हम मीडियम टू लो फ्लेम रखेंगे और सारा मटेरियल हम इस ऑयल के अंदर ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ नॉन स्टिक का बर्तन यूज़ किया है क्योंकि नॉन स्टिक के बर्तन में ये बनाना ज़रा ज़्यादा इजी रहेगा। अगर आप सिल्वर वगैरह के बर्तन में बना रहे हैं तो थोड़ी सी एहतियात करनी पड़ेगी आपको ताकि नीचे ना लग जाए। मीडियम टू लो फ्लेम रखूँगी और इसको कवर करूँगी तकरीबन दो, दो से तीन मिनट के लिए ताकि ये थोड़ा सा गर्म हो जाए। दो से तीन मिनट गुजर जाने के बाद इसका कवर हटाएंगे और ये देखें साइडों से ये पकना शुरू हो गया है। अब हमने मुसलसल चम्मच हिलाते रहना है।
अब यहाँ आपने फ्लेम मीडियम से हाई कर देना है और इसको पका लेना है अच्छी तरह से और इसमें गाढ़ापन आना शुरू हो जाएगा। इसको हम 10 से 15 मिनट इसी तरह से पकाएंगे। काफ़ी हद तक देखें इसमें गाढ़ापन आ गया है और आहिस्ता आहिस्ता ये साइडों से घी निकलना शुरू हो जाएगा। लेकिन एक दफ़ा गाढ़ापन आने के बाद फिर इसमें से पानी निकलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि हमने इसमें दूध ऐड किया है तो उसकी वजह से एक दफ़ा ये पानी छोड़ेगा। लेकिन हमने इसको मुसलसल भूनते रहना है और चम्मच हिलाते रहना है। अब यहाँ देखें Halwa हमारा हमने भूनना स्टार्ट कर दिया है, किनारे छोड़ना शुरू हो गया है, ऑयल साइड पे नज़र आने लग गया है। अब इसकी भुनाई पे भी हमने 10 मिनट लगाने हैं ताकि अंडे की स्मेल अच्छी तरह से ख़त्म हो जाए। अच्छी तरह से भुनाई करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। मैंने इसमें बादाम ऐड किए हैं और साथ इसमें काजू कट करके ऐड करूँगी और बादाम मैंने छिलका उतार के ऐड किए हैं। आप जिस तरह से भी पसंद करते हैं आप कोई सा भी ड्राई फ्रूट इसमें ऐड कर सकते हैं। अंडे और ब्रेड का बहुत ही मज़ेदार सा Halwa हमारा रेडी है। अब हम इसको डिश आउट करेंगे और सर्व करेंगे गर्मा गर्म। चांदी के वर्क से या ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश करें, इसको सर्व करें। आपको ये recipe बहुत पसंद आएगी। अब इसको ज़रूर एक दफ़ा ट्राई कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी और आप कौन-कौन सी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। अपनी राय से मुझे ज़रूर आगाह किया करें। खुश रहें, खुशियाँ बांटें। मुझे दें इजाज़त। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।